जब हमारे घर में चावल बच जाते हैं तो हम क्या करते हैं, उन्हें चाट मसाला या फिर जीरा डालकर फ्राई कर लेते हैं। पर अब आपको ऐसा नहीं करना, बस एक मसाला और ज़्यादा सी सब्जियाँ होनी चाहिए और आप अपने rice को एकदम चटपटा बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, किसी भी पैन में ऑयल या घी डालकर गर्म कर लेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च। कुछ सेकंड भूनने पर डाल दो जिंजर गार्लिक का पेस्ट। पेस्ट नहीं है तो आप इसकी जगह जिंजर गार्लिक को थोड़ा छोटा काट कर भी डाल सकते हैं। इनके भुन जाने पर हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा प्याज। पर प्याज को हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए ना, बस वहाँ तक हमें इसे पकाना है। अब आपके फ्रिज में जितनी भी सब्जियाँ हैं या फिर उनमें से आपकी पसंद की जितनी भी सब्जियाँ हैं, उन्हें ऐसी लंबाई में काट कर डाल लें। इससे आपके घर वाले भी खुश हो जाएंगे कि हमारे बच्चे तो बहुत सारी सब्जियाँ खाते हैं। और ऊपर से हल्का सा नमक डाल दो। इसके साथ ही आप अपनी मम्मी को बुलाएं और दिखाएं, देखो आप बोलती हो ना तुम सब्जियां नहीं खाती, ये देखो। वो अलग बात है, वो प्यार वाले गुस्से से बोले चल बस रहने दे। इन सब्जियों को हमें यहाँ पर पूरा नहीं पकाना, बस आधा ही पकाना है, जिससे ये बाहर से पक जाए और अंदर से कच्ची ही रहे, तभी इनका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अब डालेंगे इसमें पेरी पेरी मसाला, मैंने डेढ़ चम्मच के करीब डाला है, इससे ही इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अच्छे से मिलाने पर डाल दो rice और ऊपर से ज़्यादा सा धनिया पत्ता। अब इन्हें बढ़िया से मिक्स कर देंगे और बस गर्मा गर्म ही आप इन्हें सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।